Season five episode nine start होता है और हमें वॉल्टर का घर खाली दिखता है। उसका घर अब कोई भी नहीं रहता। ये एक फ्यूचर का सीन है। उसके घर पर वो फिर विजिट करने आया हुआ होता है। उसका जो स्विमिंग पूल होता है वहाँ टीनेजर्स स्केटिंग वगैरह कर रहे होते हैं। वो उसके घर में आता है तो उसका घर बहुत ही वेंडलाइज्ड किया हुआ होता है। वो फिर प्रीवियस एपिसोड में हमें देखा था कि उसने राइसिन एक की सॉकेट में रखा था, तो उस की सॉकेट को वो ओपन करता है और राइसिन वहाँ से निकाल लेता है। जब बाहर आता है तो वो नेबर को भी हाई करता है और अपनी गाड़ी में बैठकर वो वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हम फिर आते हैं हमारे प्रेजेंट में। प्रेजेंट में अब Hank को पता चल चुका है कि वॉल्टर ही Heisenberg है। तब वो टॉयलेट से बाहर निकलता है। वो मरी को बोलता है कि मेरी तबीयत अब अच्छी नहीं है तो हमें यहाँ से चलना चाहिए। मरी भी स्काइलर से एक्सक्यूज़ लेती है और वो गाड़ी में बैठते हैं। वॉल्टर उससे पूछने आता है कि तुम्हें क्या हुआ है, पर Hank बोलता है कि मेरा सिर्फ स्टमक अपसेट है। मरी उससे बहुत सारी बातें कर रही होती है पर Hank बहुत ही टेंशन में होता है। उसे पैनिक अटैक आ रहा होता है और फिर वो गाड़ी को टकरा देता है। जब वो घर आता है तो मरी उसे बोलती है कि तुम्हें हॉस्पिटल में रहना चाहिए था। Hank बोलता है कि मैं अब ठीक हूँ और मुझे हॉस्पिटल की ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं है। वो घर आकर गेल बेडेकर की जो हैंडराइटिंग होती है वो मैच करता है और उसे बहुत ज़्यादा शौक लगता है। वो फिर से एक बार कंफर्म करना चाहता है पर अब कंफर्म हो चुका होता है। जब कार वॉश पर स्काइलर और वॉल्टर होते हैं तो वॉल्टर स्काइलर से बोलता है कि क्यों ना हम और एक कार वॉश बाय कर लें, हमारे जो पैसे हैं तो वो बहुत सारे ईयर्स तक हम लॉन्डर करते रहने वाले हैं, तो अगर दो हो तो हम ज़्यादा फास्ट कर सकेंगे। फिर कार वॉश पर लीडिया आती है और उसकी कीज़ स्काइलर को दे देती है। फिर वो वॉल्टर से मिलने जाती है। वो वॉल्टर को बोलती है कि बहुत ही कम प्योरिटी हम कुक कर रहे हैं, तुम्हें आकर हमें फिर से एक बार सिखा देना चाहिए, सिर्फ एक वीक एक ट्यूटोरियल समझ कर तुम आ जाओ और हम तुम्हें बहुत सारे पैसे भी दे सकते हैं। पर वॉल्टर उसे बोलता है कि अब मैं ये नहीं करने वाला, मैं इससे आउट हूँ, मुझे इस सब से कुछ भी लेना देना नहीं। फिर स्काइलर वॉल्टर के पास आती है और वो वॉल्टर से बोलती है कि ये जो है मुझे बहुत ही अलग लगी। वो रेंटल कार वॉश कर रही थी। स्काइलर उससे पूछती है कि ये कौन थी, तो वॉल्टर उसे बोलता है कि ये मेरी फॉर्मर एसोसिएट थी, यानी कि मेथ कुकिंग में उसकी कलीग थी। स्काइलर फिर बाहर आती है। लीडिया की कार वॉश हो रही होती है पर उसके एम्प्लॉय को बोलती है कि तुम अब ये कार छोड़ दो, और फिर लीडिया को चाबी दे देती है। वो उसे बोलती है कि यहाँ से तुम चली जाओ और फिर वापस कभी मत आना। Hank अपने घर पर होता है और वो ऑफिस नहीं जाता।
जो गर्ल्स वगैरह सब रिलेटेड फाइल्स होती है वो सब वो घर पर ही लेकर आता है। वो अब वॉल्टर के खिलाफ एविडेंस क्रिएट करने के लिए बहुत ही जुड़ जाता है। जैसे उसके पैसों के बारे में सोच रहा होता है, फिर वो सॉल के पास आ जाता है। सॉल के वेटिंग रूम में उसे वेट करना पड़ रहा होता है, तो वो वही वीड स्मोक करने लग जाता है। तो सॉल उसे तुरंत अंदर बुला लेता है। वो सॉल को वो दो पैसों की बैग दिखाता है। वो फिर सॉल को बोलता है कि जिस बच्चे को टॉड ने मार दिया था उसके पेरेंट्स के लिए एक बैग है और एक बैग जो है वो माइक के ग्रैंड डॉटर के लिए है। सॉल उसे पूछता है कि क्या तुम अभी भी माइक के कांटेक्ट में हो? तो जेसी बोलता है कि नहीं, मैं उसके कांटेक्ट में नहीं हूँ, पर मुझे ये सब पैसे उसकी ग्रैंड डॉटर को देने हैं। सॉल उसे बोलता है कि ये चैरिटी कर रहे हो, ये बहुत ही घटिया आइडिया है। वो उसे समझाने की कोशिश करता है, पर जेसी उसे बोलता है कि ये काम हो जाना चाहिए। फिर सॉल वॉल्टर को कॉल करता है। वॉल्टर उसे बोलता है कि ये पैसे तुम किसी को भी मत दो, मैं जेसी को फिर से समझाने की कोशिश करता हूँ। वॉल्टर हमें उसकी कीमोथेरेपी में दिखाया गया है, उसका कैंसर फिर से वापस आ गया है। वॉल्टर फिर जेसी को समझाने उसके घर जाता है। वो उसे बोलता है कि ये जो तुम कर रहे हो वो नॉनसेंसिकल है, तुम अब इससे बाहर निकल चुके हो, अब तुम्हें पुरानी चीज़ों पे क्लिंग करने की ज़रूरत नहीं है, तुम एक नई लाइफ स्टार्ट कर सकते हो। जेसी वॉल्टर से बोलता है कि मुझे पता है कि माइक को तुमने मार दिया है और उसके ग्रैंड डॉटर को अब पैसे नहीं मिलने वाले, तो इसलिए मैं उसे पैसे देने वाला था। वॉल्टर उसे बोलता है कि माइक अभी भी ज़िंदा है, पर वो अब इस सिटी में नहीं रह रहा और वो परफेक्टली कैपेबल है कि वो उसके ग्रैंड डॉटर का ख्याल रख सके। वॉल्टर फिर घर आता है और वो डिनर कर रहा होता है। तब उससे फिर से जो रिएक्शन होती है कीमो की, इसकी वजह से उसे टॉयलेट जाना पड़ता है और उसे उल्टी हो रही होती है। जब टॉयलेट में वो देखता है तो उसकी जो भूख होती है वो उसे नहीं मिलती। फिर वो बेड पर आकर आकर स्काइलर से पूछता है कि तुमने मेरी वो बुक कहाँ देखी? फिर वो उसे लगता है कि वॉल्टर जूनियर ने वो ली होगी, पर स्काइलर बोलती है कि ये कभी भी पॉसिबल नहीं है। फिर उसे हैंक पर शक जाता है, उसे लगता है कि हैंक को वो बुक मिल गई होगी। तो वो स्काइलर से पूछता है कि हैंक को क्या हुआ था? तो स्काइलर उसे बोलती है कि उसका स्टमक अपसेट था और वो दो तीन दिनों से ऑफिस भी नहीं गया। फिर उसका शक स्ट्रांग होता है तो वो बाहर जाता है और उसकी गाड़ी को देखता है कि उस पर ट्रैकर है या नहीं, तो उसे एक ट्रैकर मिल जाता है। यहाँ जेसी जो होता है वो रात में उस पैसों को लेकर गाड़ी में बैठा हुआ होता है, तो एक बेगर उससे पैसे मांगता है तो उसे एक पूरी बंडल वो दे देता है। फिर वो पूरे नेबरहुड में वो पैसे बांटते हुए गाड़ी चलाता है। नेक्स्ट दिन वॉल्टर हैंक से मिलने आता है। हैंक को जो लोग सब फाइल्स वगैरह देने आते हैं वो लोगों से भी उसकी जान पहचान होती है, उससे वो कन्वर्सेशन स्टार्ट कर देता है। फिर हैंक वॉल्टर को गैराज में बुला लेता है। वॉल्टर उसे बोलता है कि तुम्हारा स्टमक अपसेट था इसलिए मैं तुम्हें देखने आया हूँ। वो बोलता है कि तुमने वो सैलेड वगैरह तो नहीं खाया था ना, पर कोई और भी बीमार नहीं हुआ तो वो सैलेड नहीं हो सकता। ये नॉर्मल कन्वर्सेशन वो कर रहे होते हैं, पर फिर वॉल्टर वापस आता है और ट्रैकर हैंक को दिखाता है। हैंक फिर गैराज बंद कर लेता है और वॉल्टर को बोलता है कि वो तुम ही थे Heisenberg तुम ही हो और तुमने यह सब किया है। फिर वो उसे पंच करता है। वो उसे बोलता है कि तुमने नर्सिंग होम उड़ाया है, द नौ लोगों की जान ले ली है, मेरा एक्सीडेंट भी तुमने ही करवाया था। वो उसे बोलता है कि मैं तुम्हें जेल में डाल दूंगा। वॉल्टर फिर उसे कहता है कि मैं मुझे अब कैंसर फिर से हो गया है, अगर तुमने कोई भी सबूत इकट्ठा कर लिए तो तुम्हें भी पता है कि मैं जेल में नहीं जा सकता, कोई भी ये स्टोरी बिलीव नहीं करेगा और तुम्हारे पास इतना भी एविडेंस नहीं है। Hank बोलता है कि तुम्हें जेल में ही सड़ना चाहिए, तुम्हें मर जाना चाहिए, अच्छा हुआ कि तुम्हारा कैंसर वापस आ गया। वो उसे कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं किससे बात कर रहा हूँ। फिर यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।